Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो आप लंच के लिए यानी Tiffin के लिए भी इसे बना सकते हैं, वो भी सुबह सुबह। ये रेसिपी जितनी ज़्यादा टेस्टी है उतनी ही ज़्यादा आसान बनाना। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है। प्याज और एक आलू को मैंने रफली चॉप कर लिया है, या फ्रेश धनिया और पुदीना ले लिया है, 8-10 कलियाँ लहसुन की और जिंजर ले लिया है। सारी चीज़ों को मैं चॉपर में ऐड करके चॉप ही करने वाली हूँ फ्रेंड्स। चॉपर नहीं है तो आप मिक्सी में पल्स मोड पे कर सकते हैं, बस इसका पेस्ट नहीं बनाना, हमें इसका दरदरापन चाहिए। तो देखिए यहाँ हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी 4 बड़े चम्मच के करीब मूंगफली, कच्ची मूंगफली ही डालना है आपको और इसको भी चॉप कर लेना है। अब इसमें डालेंगे सूखे मसाले, जैसे मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, हल्दी डाला है, नमक ऐड किया है, धनिया जीरा का पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। अब इसे सुपर टेस्टी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा गुड़ ज़रूर ऐड करिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप शुगर भी ऐड कर सकते हैं या आप टोटली इसे स्किप कर सकते हैं। इसे एक बार और चला लिया है। चलिए सारा मिक्सचर को अब निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। तो है ना, बहुत ही ईजी ये अंदर की स्टफिंग जो है वो रेडी है। अब चलिए बैंगन को रेडी कर लेते हैं। तो बैंगन को आपको इस तरह से, ये देखिए ऊपर की जो डंडी है ना वो हो सके तो रहने देना, इससे लुकिंग भी अच्छी आती है और डंडी का भी एक अपना स्वाद होता है वो भी आता है। तो इस तरह से साफ कर ले बैंगन को और पानी में आप डाल दें थोड़ा सा नमक और फिर आप बैंगन को कट करके इसमें डालेंगे ना तो आपके बैंगन बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे। इसके लिए छोटे बैंगन चाहिए, चाहे डार्क कलर के ले लें या इस तरह से पर्पल कलर के भी आप यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें मैं बेबी पटेटोज़ भी यूज़ कर रही हूँ, तो इसको भी इस तरह से आपको कट लगा देना है। ये देखिए, आप चाहे तो बड़े आलू को कट करके भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। और मैं एक टमाटर भी इसमें ऐड करूँगी, इसका जो जूस रिलीज़ होता है ना हमारे ग्रेवी में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसके बाद ये जो हमने स्टफिंग बनाई थी बस इसके अंदर भर देना है, एकदम दबा दबा के आपको अच्छी तरह से भर देना है। ये देखिए बहुत ही क्विक एंड जल्दी ये रेसिपी बन जाती है, बहुत ज़्यादा इजी है, टेस्टी है और इसे हम प्रेशर कुकर में बनाने वाले हैं। तो आलू है, टमाटर है, बैंगन है, सब आप इस तरह से भर दें। आपके शहर में कौन से बैंगन मिलते हैं, कौन से रंग के, ज़रूर बताइएगा। तो मैंने यहाँ आलू, टमाटर और बैंगन सभी को अच्छी तरह से दबा दबा के भर दिया है। ये बहुत ज़रूरी है, अगर आप दबा के नहीं भरेंगे तो अंदर की स्टफिंग निकल जाएगी। थोड़ा सा ये देखिए मसाला और भी रह गया है, इसकी ही हम ग्रेवी बनाएंगे। तो इसे हम बनाने वाले हैं प्रेशर कुकर में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कुकर में हम डाल देंगे 3 चम्मच के करीब ऑयल और जैसे ही ऑयल गर्म हो हम हमारी जो स्टफिंग का मसाला बचा हुआ था वो इसमें ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। लो फ्लेम पे आपको इसको पकाना है, अदरवाइज तले पे लग ना जाए। तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि ये चिपके नहीं नीचे और मसाला एकदम अच्छी तरह से पक जाए। इसमें मैं थोड़े बेसिक मसाले ऐड कर रही हूँ क्योंकि पानी ऐड करेंगे उसको बैलेंस करने के लिए। तो लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, नमक ऐड कर देंगे हल्का सा गरम मसाला ऐड कर लिया है और इसे मिक्स कर लेंगे ऑयल छूटने तक। तो देखिए ऑयल एकदम अच्छी तरह से छूट चुका है, देख सकते हैं आप। तो इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ गरम पानी। जी हाँ फ्रेंड्स, गरम पानी ही डालिएगा ताकि इसका टेम्परेचर डाउन ना हो। और ये देख सकते हैं ऊपर ऑयल एकदम अच्छी तरह से छूट चुका है। अब चलिए ग्रेवी रेडी है, बैंगन को डुबाने की बारी है। तो सारे जो भरवा बैंगन है वो इसमें ऐड कर लेंगे, साथ ही में टमाटर और जो हमने आलू भरे थे वो भी ऐड कर लेंगे। आप एक बार है ना टमाटर एक भले छोटा सा बट टमाटर डाल के देखिएगा, ये है ना ग्रेवी का टेस्ट एकदम चेंज कर देगा। तो देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है, एकदम शादियों वाले बैंगन लग रहे हैं। तो बस इसको एक बार चला लेंगे हल्के से, ये देखिए बढ़िया। और अब लिड लगा के हम इसे लो फ्लेम पे दो सीटी आने तक पकाएंगे फ्रेंड्स। तो इससे एक साइड मेरी सब्जी बन जाती है सुबह और अदर साइड मेरी रोटी बन जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ ये जो रेसिपी है हमारी भरवा बैंगन की वो रेडी है। लग रही है ना एकदम टेम्पटिंग। ये देखिए ऑयल एकदम परफेक्टली छूटा है, यानी परफेक्ट हमारी ये रेसिपी बनी है और ग्रेवी आपको सच में मज़ा आ जाएगा। ऊपर से फ्रेश धनिया ऐड कर लेंगे और इसे सर्व करेंगे गर्मा गर्म। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। परफेक्टली पकती है, इजीली बन जाती है। एक साइड आप सब्जी बना दें, एक साइड रोटी या पराठे के साथ इसे आप लंच बॉक्स में दे सकते हैं या रात को डिनर में आप एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें और आपके फीडबैक दें। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.